Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं अमृता और आप सभी देख रहे हैं टारगेट एट वन। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से संबंधित खबरों के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि एक दिन पहले से काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, तो कई सारे बच्चे ऐसे थे जिन्होंने हमसे क्वेश्चन किया था सोशल मीडिया पे कि मैम ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनमें संशोधन किया जा सकता है, और कई सारे अलग अलग क्वेश्चन लोगों ने पूछे। तो उन क्वेश्चन के बेसिस पे हमने कलेक्शन तैयार किया है और ये जो कलेक्शन है क्वेश्चन का वो जनरली सभी लोग पूछते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन कौन से आपकी शंकाएं हैं और कौन कौन से उनके समाधान हमें मिलते हैं। तो उससे पहले जानें क्या है खास आज की वीडियो में। तो आज आप जानेंगे क्या क्या संशोधन हो सकता है जब आप जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं और काउंसलिंग में अपीयर होते हैं। तो फिर आप जानेंगे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स बाद में भी जमा किया जा सकता है काउंसलिंग के बाद भी। फिर आप जानेंगे कितने पुराने डॉक्यूमेंट्स वैलिड माने जाएंगे और क्या होगा अगर एफिडेविट का क्या होता है एफिडेविट का फॉर्मेट और किस तरीके से हमें एफिडेविट बनवाना है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको जानना ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं कौन सी ऐसी प्रमुख शंकाएं हैं जिनके बारे में हमें जानना है और कौन से उनके समाधान है जो आप सभी को, जो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहला प्रश्न लोगों के सामने ये था कि अगर मैं तो ज़िले के बाहर हूँ या अपने घर में हूँ ही नहीं तो किस तरीके से मैं काउंसलिंग करा पाऊँगा और इतनी दूर जाऊँगा कैसे, लॉकडाउन हो चुका है स्टार्ट और लॉकडाउन में तो कई बसेस भी ट्रेन भी नहीं अवेलेबल हैं, तो क्या होगा। तो उन लोग के लिए आंसर है गाइस कि अभी की जो प्रक्रिया है वो ऑनलाइन है, तो इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कई सारे ऐसे लोग हैं जो कंप्यूटर से काफ़ी कंप्यूटर की नॉलेज एग्जैक्टली जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं हो पाती है, तो इस वजह से उन लोग को दिक्कत होती है। हालांकि उन लोग की एकेडमिक फील्ड काफ़ी अच्छी है, तो कभी कभी होता है किसी इंसान का कोई एरिया वीक होता है, कोई स्ट्रांग होता है, तो ये उनका जिनका ये एस्पेक्ट कमज़ोर है वहाँ पे उनको जानना चाहिए कि जो आपकी ऑनलाइन प्रक्रिया है काउंसलिंग की, उसके थ्रू आप घर पे बैठे काउंसलिंग करवा सकते हैं। दूसरा प्रश्न आता है जनरली जो लोगों ने मुझसे पूछा है वो है कि सामान्य ओबीसी और एसटी एससी एसटी का गुणांक कितना जाएगा। तो गाइज़ एक सभी चीज़ आपने सभी देखा होगा, अदर यूट्यूब चैनल्स पे भी, सोशल मीडियाज़ पे भी लोग कई सारी बातें कर रहे हैं। 65 प्लस होना चाहिए, 62 प्लस होना चाहिए, 68 प्लस होना चाहिए। तो गाइज़ ये सिर्फ तुक्के हैं, आप इन सब चीज़ों को सही नहीं मान सकते जब तक कि आपकी लिस्ट ना आ जाए, क्योंकि कई सारे बच्चे बीएड के हैं, बीटीसी के हैं, जो जिन्होंने पास किए हैं एग्ज़ाम, तो वहाँ पर आपको जस्ट तुक्का प्रोवाइड किया जा सकता है। तो हो सकता है दस तुक्कों में से एक तुक्का सही हो जाए, लेकिन फिर भी आप लोग निश्चिंत रहिए, कोई भी अभी गाइडलाइंस जारी नहीं हुई है कि इतने ऊपर, इतने गुणांक के ऊपर ही बच्चों को लिया जा सकता है। कितने भी बच्चे जो जिनका 90 आया है, जो भी बच्चे 90 प्लस हैं, उन सभी को इस काउंसलिंग में भाग लेने का मौका दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बैंक ड्राफ्ट कब बनेगा? तो गाइस जब आपको जिला जिला अलॉट हो जाएगा, जहाँ पे भी आप काउंसलिंग करवाए हैं, अपने आपने डाली है जहाँ पे ज़िला भी, उन सारे ज़िलों के अलॉटमेंट के बाद आपका बैंक ड्राफ्ट बनेगा, इसलिए अभी आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप बाद में भी जमा कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपका मेडिकल मेडिकल भी अगर नहीं बना है तो वो भी आप बाद में जमा कर सकते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है जो जनरल लोगों ने पूछा है वो है कि जनपद की चॉइस फिलिंग कैसे करें। तो गाइस जनपद की जब भी आपको चॉइस डालनी है तो सबसे पहले आपको वो जनपद डालना है जो आपके घर के पास है, ठीक है ना। ये आपके मेरिट डिसाइड करेगी कि आपको मिलता है या नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी आपको स्टार्टिंग करना है अपने उन ज़िलों से जो आपके घर के पास है। और फिर आपको ऐसी चुन, जगह चुननी है, ऐसी, ऐसे जनपद चुनने हैं जहाँ पे संसाधनों के क्रम में जो जहाँ पे संसाधन प्रचुर मात्रा में हो। और लास्टली आपको वो ज़िले ज़िले चुनने हैं क्योंकि नौकरी तो आपको चाहिए ही चाहिए। तो लास्टली अगर कोई भी नहीं मिले तो ऐसा जनपद मिले जहाँ पे रिसोर्सेज कम हो, पर एटलीस्ट आपको नौकरी की जो प्रोबेबिलिटी है वो मैक्सिमम हो। तो आप ऐसा सीक्वेंस डालिएगा, पहले अपने घर के पास, फिर ऐसी जगह जहाँ पे प्रचुर मात्रा में संसाधन हो, और लास्टली वो डालिएगा जहाँ आपको आपको जाना ही नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन लोगों ने पूछा है कि फॉर्म भरते समय गलती हुई है तो क्या समस्या हो सकती है। तो गाइस जब भी अगर गलती किस प्रकार भी है, किस प्रकार की आपने गलती की है, इस पर डिपेंड करता है कि आ, क्या क्या आपको दिक्कत आ सकती है। यदि आपसे आपसे अंक भरने में कोई गलती हुई है और इससे आपका गुणांक बढ़ गया है तो दिक्कत हो सकती है खासा। अन्य केस में दिक्कत शपथ पत्र से दूर की जा सकती है, जैसे कि अगर आपका रोल नंबर गलत भरा है, अंक क्रमांक, अंक पत्र क्रमांक गलत भरा है, पिता माता के नाम में गलती है, मिसमैच हो गया है, तो इन सारे केसेस में आप एफिडेविट लगाकर थोड़ी देर के लिए उन सब चीज़ों से दूर हो सकते हैं और बाद में अगर आप चाहे तो उन सब चीज़ों को सही करके करेक्ट करके जमा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका गुणांक थोड़ा सा भी थोड़ा भी डिस्टर्ब हुआ है तो वहाँ पर आपको खासा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अगला प्रश्न जो लोगों ने पूछा है कि पता या मोबाइल नंबर कैसे बदला जा सकता है, तो गाइस इसका उत्तर है अभी तक ऐसा कोई विकल्प उपलब्ध नहीं कराया गया है, लेकिन अगर आप अगर जो हेल्पलाइन दी गई है वहाँ पर, उस वहाँ पर आप ईमेल कर सकते हैं और पूरी उम्मीद है कि इस पर शासन की ओर से कोई विकल्प आए। अगला प्रश्न है आपका कि चरित्र प्रमाण पत्र, मेडिकल प्रमाण पत्र, शपथ पत्र कब और कहाँ कैसे बनेगा। तो इसका उत्तर है गाइस, जो आपका जिला है, जिला मिलने के बाद आप चरित्र प्रमाण पत्र अपने गृह जनपद के किसी भी विभाग के किन्हीं दो राजपत्र अधिकारियों से बनवा सकते हैं, यानी कि दो, दो अलग अलग लोग के दो लोगों द्वारा दो चरित्र प्रमाण पत्र चाहिए होंगे। और मेडिकल आप जिला आवंटित होने के बाद सीएमओ ऑफिस में जाकर बनवा सकते हैं और शपथ पत्र का कैंडिडेट का कंटेंट जो है आप आवंटित जनपद से प्राप्त करके वहीं से बनवा लें। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको जाना ज़रूरी था। तो गाइस जो ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आप बाद में जमा कर सकते हैं वो आपका है मेडिकल प्रमाण पत्र, उसके बाद है आपका चरित्र प्रमाण पत्र और नेक्स्ट है आपका डीडी, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ आप बाद में भी जमा कर सकते हैं। अगला प्रश्न जो जनरली लोगों ने पूछा है वो ये है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स अगर नहीं है या कहीं और पे जमा है तो उस केस में हमें क्या करना चाहिए। तो उत्तर इसका ये है कि यदि ये शिक्षा विभाग में ही जमा किए गए हैं, जैसे आपके बीएड में या किसी और डॉक्यूमेंट जहाँ पे शिक्षा विभाग जिनकी जो चेकिंग है वो शिक्षा विभाग ही करता है इसका, तो इसका रास्ता वही उपलब्ध कराएँगे। अगर आपका डॉक्यूमेंट कहीं फंसा हुआ है तो आपको ज़रूर बताएँगे काउंसलिंग के टाइम पे कि आपको क्या स्टेप लेना चाहिए। अगला प्रश्न है आपका, क्या दूसरी लिस्ट आएगी? तो उसका उत्तर है गाइस, संभावना तो है कि लिस्ट जो है सिक्सटी नाइन थाउज़ेंड के से बाद के अभ्यर्थी सीटें रिक्त रहने पर चुने जाएँगे। ठीक है ना? तो इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगला प्रश्न है जो जनरली लोगों ने पूछा है कि पहले से नौकरी कर रहे जो लोग हैं, उन लोगों को आवेदन और चयन में एनओसी प्रकरण उनका क्या होगा? और क्या उनको एनओसी लेनी चाहिए या तो गाइज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप ऑलरेडी जॉब में हैं तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि काउंसलिंग ना कराएँ और अपने उन भाई बहनों का भी मौका, उन भाई बहनों को भी मौका दें जो जिनके पास जॉब नहीं है, क्योंकि गाइज़ एटलीस्ट आप सेटल हैं। कई लोगों के घर ऐसे हैं कि काफ़ी ज़्यादा तंगहाली में जी रहे होते हैं और उनके पास जान देने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं होता। तो अगर कोई आपके भाई बहन ऐसी कंडीशन से गुजर रहे हो तो आप उनकी हेल्प करें और पूरी कोशिश करें कि अगर आप पहले से सेटल्ड हैं और आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ रहा है जहाँ पर भी आप जॉब कर रहे हैं तो प्लीज़ काउंसलिंग ना कराएँ। अगला प्रश्न हो सकता है कि उनहत्तर हज़ार भर्ती में कौन पूर्ण से पूर्ण रूप से वैलिड माने जाएँगे? यानी जब ये भर्ती जब भर्ती में कौन से कैंडिडेट्स हैं जो पूरे तरीके से वैलिड होंगे? तो उसका उत्तर है गाइस कि जो अर्हता संबंधी जो विज्ञप्ति आई थी उसमें जो भी दिया गया था, जो भी टाइमिंग दी गई थी जब विज्ञप्ति आई थी तो उसके पहले जो भी अगर आपके डॉक्यूमेंट्स है, चाहे आपका टेट का सर्टिफिकेट हो, आपका बीएड का हो, बीटीसी का हो, अगर उसके पहले का हो तो वो सारे वैलिड माने जाएँगे। तो अभी तो हम ये आशा करते हैं कि सभी जो जुवेनाइल हैं, बंधु हैं, वो सारे वैध हो, यानी कि जो आपका नए न्यूली एडमिटेड, जो न्यूली पास कैंडिडेट है उन्हें भी वहाँ पर वैध माना जाता है। अगला प्रश्न आपका कि ज्वाइनिंग और काउंसलिंग के बाद ज्वाइनिंग और काउंसलिंग के लिए जाना कैसे होगा और क्या शासन पास उपलब्ध कराएगा? क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है तो ज़्यादातर लोगों के मन में मैक्सिमम लोगों ने यही क्वेश्चन किया था कि ज्वाइनिंग और काउंसलिंग के लिए जाना कैसे होगा और क्या शासन पास उपलब्ध कराएगा उसके लिए? तो उसका उत्तर है गाइस, विभाग इसके लिए निर्देश देगा, अतः आप अभी ये सभी परेशानियाँ नहीं नहीं सोचें और हो सकता है कि विभाग आपको पास उपलब्ध कराए और अगर नहीं उपलब्ध कराता है तो सरकार इसके लिए कोई स्टेप ज़रूर लेगी, क्योंकि इतने मुश्किलों के बावजूद भी, इतने रोध विरोध के बावजूद बावजूद भी जब यह भर्ती कंप्लीट हो रही है, क्योंकि शासन चाहता है, तो वहाँ पर आपको सोचना चाहिए कि वो ज़रूर कोई ना कोई स्टेप आपके लिए लेगा। अगला प्रश्न हो सकता है कि किसी कोर्स की फाइनल डिग्री अगर नहीं मिल रही है या नहीं मिल सकी है तो क्या करना है हमें वहाँ पर? तो उत्तर है इसका, बहुत से बहुत से ऐसे विश्वविद्यालय हैं जो इस मामले में ढील दे रहे हैं।
और ये आम बात है क्योंकि अभी लॉकडाउन चल रहा है तो कॉलेजेस खुले भी नहीं हैं और उनके जो क्लर्क्स हैं क्योंकि छुट्टी के छुट्टी के मूड में है तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ढील देते हैं। तो अभी जो अंक तालिका है या जो इंटरनेट पे प्रोविजनल कॉपी जो मिल रही है उससे से आपको काम चलाना है और शपथ पत्र वहाँ पर लगाकर आप अपनी जो वहाँ पे एलिजिबिलिटी है वो शो कर सकते हैं, ठीक है ना? ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न हो सकता है कि जाति और मूल निवास प्रमाण पत्र कहाँ का लगेगा और वैलिडिटी कब तक की होनी चाहिए? तो इसका उत्तर है गाइस, जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास प्रमाण पत्र उत्तर प्रदेश का होना चाहिए और इंटरनेट पर वैध प्रदर्शित हो रहा हो ऐसा होना चाहिए। तो अगर आपका जो निवास प्रमाण पत्र है और जाति प्रमाण पत्र है नेट पर शो कर रहा है, प्रदर्शित हो रहा है, तो वहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगला प्रश्न है आपका कि शादीशुदा महिलाएँ जो अभ्यर्थी हैं उनका कौन सा निवास पत्र निवास प्रमाण पत्र लगेगा, या ससुराल का या फिर मायके का? तो उत्तर है गाइस कि जो भी नवीन और वैध हो वही लगेगा, क्योंकि अब जिला वरीयता जैसा कोई मुद्दा नहीं है तो इस समस्या, इसमें कोई समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर आपने जब फॉर्म भरा था उसमें आपने अपने मायके का एड्रेस डाला है तो वहाँ पे आपको मायके का ही निवास प्रमाण पत्र दिखाना है, अगर ससुराल का डाला है तो ससुराल का ही दिखाना है। प्रश्न संख्या 16 है जो ज़्यादातर लोगों ने पूछी है कि यूपी टेट के जो अंक है अगर बढ़ गए हैं तो अब क्या करना चाहिए हमें? तो उत्तर का इसकी जो सूचना आपने फॉर्म में भरी थी उसकी एक प्रति आपके पास होनी चाहिए और नवीन जो आई है वो भी रखें, यानी कि पुरानी और नई दोनों दोनों यूपी टेट की मार्कशीट आपको आपको अपने पास रखनी है और उसके पास उस समय जो अंक थे आपने भरे थे, अब इसमें आपकी गलती नहीं नहीं है तो उसमें समस्या जो है वो वो आपके शासन की है, तो इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। अब है इसकी फॉर्मेट कैसा होना चाहिए आपके एफिडेविट का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फॉर्मेट है, हम इसको जूम करके दिखाते हैं, कुछ इस टाइप का आपका फॉर्मेट होगा एफिडेविट का। इसका आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी कि किस तरीके का आपका एफिडेविट होगा। जो आप अगर आपके पास कोई प्रमाण पत्र नहीं है या आपसे कोई त्रुटि हो गई है फॉर्म भरते हैं फॉर्म भरने के टाइम में, तो ये वहाँ पर आप ये एफिडेविट लगाकर आप थोड़ी देर के लिए अपने एलिजिबिलिटी जो है उसको वहाँ पर व्यक्त कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको चिंता होने करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी निश्चिंत रहिए। और ये गुणांक जो भी यहाँ पे चल रहा है कि इतने प्लस के ऊपर गुणांक है, तो गाइस ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी नहीं जानता कि कितने कैंडिडेट्स किस कैटेगरी में आ रहे हैं, कितने कैंडिडेट साठ के ऊपर हैं, बासठ के ऊपर है, ये जस्ट लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं, तुक्का लगा रहे हैं, तो इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी निश्चिंत रहिए और ईश्वर पर भरोसा रखिए। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करें, और आपको लगता है कि यूज़फुल है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं कुछ और वीडियोज़ में। Bye bye.